नमस्कार दोस्तों सबी लोगों का स्वागत है आपके अपने इस चैनल मौरिया गुरू एकेडमी पर दोस्तों जितने भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं आप लोगों को बता दूं मैं कि आप लोगों का जितने भी सेशन सत्राविस पार्ट टू के से निकल के आये वाई जीयां दोस्तों आप लोगोंका मालूमी होगा जितने भी सेशन सत्राविस पार्ट टू के स्टूडेंट से आज रिजल्ट जारी हुआ है से स्टूला अठारा का जीयां दोस्तों आपको मैं बता दूं कि जितने भी पीजी, चतूर्त, समिस्टर, से इसलिए वीडियो बनाना पड़ा तो ये इस वीडियो में आप लोगों को पूरा फाइनली डेट में पताने वाला हूं जेपी इन्वर्सीटी काब आप लोगों का रिजन्ट जारी करेगा और कितने तारी को कितने बज़े सारी इंफर्मेशन इस वीडियो में आपको मिलेग तो दोस्तो आप लोगों को मैं बता दूँ कि जितने भी students इस वीडियो को देख रहे हैं आप लोगों के लिए वड़े information साभीत होने माला है क्योंकि बार बार मुझसे students पूछ रहे थे कि सर ये बताईए हमें कि हमारा session 17 पार 2 का result कवाएगा क्योंकि exam हमारा बीच चुका है और December में 12 December तक हमारा exam finally हो गया था आप लोगों को बता दिया जाए कि आप लोगों का जो रिजल्ट है अब रिजल्ट को लेके बार बार question कर रहे हैं students अम उससे बहुत से students से बात भी हुई है तो मतलब यह कहना है कि सभी students को कि आप लोगों का देखिए तीन जनवरी को मतल 10 जनवरी को याद रखिए 10 जनवरी को आप लोगों का जो है सेशन 17 पार 2 का रिजल्ट जारी कर देगा साई सुना आप लोगों ने 10 जनवरी को आप लोगों का रिजल्ट जारी हो जाएगा क्योंकि यह good news है सभी students के लिए date देखिए date update होता रहता है ठीक है JP University date update करता रहत है लेकिन यह date आप लोगों का फाइनली जारी कर दिया है कि सेशन 17 पार 2 का रिजल्ट जो है 10 जनवरी को रिलेज कर दिया जाएगा और इसमें सभी students के लिए बड़े information साबीत होनवाला क्योंकि जो students बार-बार question कर रहे थे इससे बड़े information और कुछ भी नहीं हो सकता है क्य आपको पूरी मिलेगी कोई इंफर्मेशन नहीं चुटेगा तो हाला कि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा और किसी तरह को कोई भी जनकारी चाहिए तो नीचे मैसेज करिए पूरी इंफर्मेशन आपको मिलेगा ठीक है तो नेश्ट वीडियो लगाएंग